गाइस आज कल जो हम फोन यूज करते हैं एंड्रोइड फॉन स्मार्ट फॉन और एपल जैसे फॉन उनकी कीमत लाख में होती है लेकिन काइस क्या आप सभी लोग जानते हैं कि दुनिया में जो सबसे पहला फॉन बना होगा उसकी कीमत कितनी होगी इस वीडियो में बदाएं हैं ऐसे कुछ ऐसे फैक्त आज हम इस वीडियो में लेकर आई हैं जिने सुनकर साइथ आप कहेंगे इन पर यकीन करना मुश्किल होगा क्योंकि ऐसे फैक्त है जिसमें आप सोचेंगे कि क्या वाकई मेरे रुप्यों से भी हमें स्वर्ग में मिल सकती है तो फटा-फट से को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे वीडियो पर चैनल कर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगी तो लाइक जरूर करना और बैल आइकन जो पास में दिया हुआ है उस बैल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि मे आज कल हर कोई स्मार्ट फोन यूज करता है चाहिए फिर वो छोटा हो या फिर बड़ा हर किसी के हाथ में Android फोन या स्मार्ट फोन नजर आएगा विश्व के हर देश की कंपनी स्मार्ट फोन ये फोन बनाती है एक सर्वे के अनुशार ये पता चला है कि दुनिया की सब से पहले कभाया होंगा और किसने खरीदा होगा और कितने रुपए का होगा दुनिया का सबसे पहला फोन' 1980 में अमेर्का के एक सक्स ने खरीदा था दुनिया का पहला स्मार्ट फोन क्मूटो रोला डाय टैक 8000 एक्शनउ train 1930 में श्लिन विका ठास ता नमबर त्री, कापी सारी ऐसी कमपनिया हैं जो waterproof phone बनाते हैं, लेकिन गाइज, जापान की 90% से ज़्यादा कमपनिया waterproof phone बनाते हैं, वो इसलिए बनाते हैं क्योंकि वहाँ के लोग नहाते समय भी phone का यूज़ कर सकें और करते भी हैं, नमबर फो, अगर गाइज, आप लोगों से ये बोल दिया जाएं कि आप अपने इस phone को ट्वाइलेट में fake दीजिए, क्या आप फेकेंगे, ये भगवान क्या जलूम है, impossible, phone खराब हो जाएं, तो हो सकता वो घर के एक phone ही में पड़ा रहें, लेकिन उसको fake नहीं सकते हैं, ल आपस में बात कर सकते हैं, हस सकते हैं, रो सकते हैं, लेकिन गाइज, अंतरिश्च में पहुंचते ही, हम एक दूसरे से बात नहीं कर सकते हैं, और नहीं हम अंतरिश्च में रो सकते हैं, और नहीं हस सकते हैं, क्योंकि अंतरिश्च में कोई भी बातावरण होता ही नहीं है नमबर सिक्स जाना देतो हम सबने यही सुना है कि आँखों के ऊपर एक ही पलक होती है लेकिन गाइज एक जानवर ऐसा है जिसके एक नहीं दो नहीं बलकि तीन तीन पलके होती है कुछ भी? कुछ भी? हाँ गाइज बिल्कुर सही सुना आपने उन्ट को रेगिस्तान की मिट्टी से बचाने के लिए उन्ट की आँखों में तीन पलके होती है भाई मज़ा आया नमबर सेविन अगर स्वर्ग में जगा बनानी है तो आप लोग नोटों को खर्द कीजिए हैरान हो गए ना? तो चलिए बताते हैं ताइवान में मृतक ब्यक्ति की साथ असली या नकली नोटों को जलाया जाता है क्योंकि वहां की लोगों का ये मानना है कि मृतक ब्यक्ति की साथ नोटों को जलाने से उस इंसान को श्वर्ग में कोई भी परिशानी नहीं होती है तो guys ये fact आपको कैसे लगी comment में आप हमें जरूर लिखेगा इन में से कोई भी fact आपको सबसे अच्छा लगा हो तो comment में जरूर लिखेगा मिलते हैं next video में